नमस्कार आज मैं आपको बताऊंगे दो तरीके से बाजू की कटिंग एंड श्टीचिंग तो सबसे पहले हम अपने जो बलाउज है उसका नाप लेंगे आरूमल का और देखिए आपने कमेंट करके पूछा है कि हमारे यहाँ पर जोला आती है तो जब आप बाजू लगाती है तो बाजू को खीचा ना करें बाजू बस इसके उपर रखनाइए ना आरूमल को खीचना है आपको आरूमल की उपर रखनेए और सिलाही लगाने अब देखिए कुछ लोगों को क्या प्रॉब्लम है अब देखें, जैसे आगे का तो यहाँ पे solder बड़ा हो जाता है, पीछे का छोटा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे हमारा यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, तरीके से इसकी cutting कर लेगे, जो भी solder आगे का बड़ा है, उसको ऐसे काट लेगे, अब यहाँ पे भ गर आपको शोल्डर लग रहा है यहां पे बड़े या चोटे तो इसको दोनों को बराबर काट लें ठीक है अब जैसे आप लोग बोल रहे हैं की यहां पर हमारे जो बगली की साड सार यहां पर थोड़ा सा फूला फूला सा होता है बो क्या होता है जब आप बदकर देखके पिटिंग कीजिए यहां पे आपने जैसे फिटिंग की सिलाई लगाई है तो यहां पे हमने कमर पे तो यहां पे लगा ली और यहां पे हमें ऐसे करके सिलाई लगानी है इस तरीके से तो यहां पे रहेगा और फूला फूला नहीं रहेगा और आरूमल आरूमल भी हमें तो इस तरीके से हमें थोड़ा सा ही कम जादा करना है थोड़े थोड़े से ही आदा इंच के से ही हमारा आरुमल बड़ा हो जाता है और आदा इंच से हमारा आरुमल छोटा हो जाता है तो देखिए जैसे हमारा कपड़ा है जैसे दिक्कत आती है बाजू की कटिंग में तो द नए लोग हैं उनके तो समझ में नहीं आएगा क्योंकि जितना हम बलाउस से लेंगे उसकी कटिंग करेंगे और देखेंगे नए नए तरीके से नए नए आइडिये से तो उतना ही समझ में आएगा तो देखिए इसके बाजू कैसे निकाली जाएगी बो भी पताएंगे और यहां पर देखिए इस तरीके का कपड़ा है इतना बचा हुआ है और इस मैंसे जैसे हमें बड़ी बाजू निकालनी है चोटी बाजू निकालनी है तो बो कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले देखिए हम अपने आरूमल का यहां पर नाप लेंगे चोड़ाई कभी-कभी द तो हम इस तरीके से निकालेंगे, इसको ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके निकालेंगे, यहां पर हमारा यह हो जाएगी, जैसे पांच इंच बाजु चाहिए हमें, तो यहां पर एक इंच हम जादा लेंगे, सिलाई के लिए, तो इस तरीके से हमारी बाजु की कटिंग हो तो उसके लिए हम नो का करना जैसे हर पर हमारी लंबा उपर की साथ हमने दो इंग चुट दिया अब इसको देखिए ऐसे करके हमें इस तरीके से से कहले कटिंग का निशान लगाना है कपड़ा कम है तो देखिए किस तरीके से भी हम चॉड़ाई बढ़ा सकते हैं अब यह कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है तो इसको देखिए यहां पर देख रहा है तिर्चा है और यहां पर सीधा है तो इसको देखिए ऐसे रखेंगे इस तरीके से रख लेगे और इसको रखने के बाद देखिए यहां पर हम ऐसे करके कटिंग कर लेगे अब देखिए अब यहां पे हमारी चोड़ाई कितनी हो रही है तो यहां पे देखे साड़ी दस इंच हो रही है चोड़ाई तौ अब हम इसको लगा के बतादे हैं किस तरीके से लगाई जाती है नाba कि तो यह हमारे मौरी है पहले हम यहां से मौरी पर थोड़ा सब्राइबर करने और हमें लंबाई चाहिए यहीं जी yen dhuता और कपड़े की जो लंबाई है वहाँ कम तो इसके अंदर हम अंदर वाली पट्टी लगा लेंगे अस्तल की थोड़ा साही यहां पर हम मौरी की कटिंग करेंगे क्योंकि गुंजाइस जरूली है थोड़ा धिला कर रह उसको कर सकते हैं तो थोड़ा साहां यहां पर हम गुंजाइस रखेंगे तो यहां पर देखें ।कहनी कि よ कपड़ा अगर 5.6-5 बैशन गळे यह हम ऐसे पट्टी भी लगा सकते हैं और चोड़ाई के लिए हम यह पट्टी लगा सकते हैं तो यहां पर हम एक डेल इंज की पट्टी काटेंगे इस तरीके से अब देखे यह तो होगी कटिंग अब इसकी स्टीचिंग बताती हैं जोड की कैसे इसको जोड़ा जाएगा यहां पर पहले हम यह पट्टी जोड़ेंगे जिससे हमारी लंबाई बराबर रहे हैं कि अब देखे यहां पर पट्टी लगा ले अब जो यह टुकड़ें उनको जोड़ेंगे अब जैसे हमारे चाट टुकड़े हैं इस तरीके से तो हम दो टुकड़े एक बाजू में लगाएंगे अब देखे यहां पर सीधा इसको ऐसे रखेंगे कि अब देखे दौन साइड टुकड़े जोड़ गए और देखे चोड़ाई बढ़ गई कि अब देखें जैसे कुछ लोग वहले हैं कि आगे की साइड आप कटिंग नहीं करते तो मैं कटिंग इसलिए नहीं करते हूं जो नए लोग है वो भूल जाएंगे तो एक कटिंग का कपड़ा अगर आप पीछे की साइड जोड़ देंगे तो पूरा ब्लाउच खराब हो यहां से आगे की साइड से आदा आदा इंच और इसको हमें ध्यान से लगाना पड़ेगा अगर हम आगे की साइड कटिंग कर लेंगे तो इसको हमें ध्यान से लगाना है अगर आप बाजू लगाना जानते हैं तो इस तरीके से कटिंग करके आगे की साइड और इसको इसको क्या करेंगे हम इस तरीके से देख ना है जब करेंगे तो इसलिए मैं कुरको जाएंगे तो पूरा भॉल जाएंगे तो पूरा पर आरुमल को बराबर कर लिया है चोटा बड़ा हो रहा था तो इस तरीके से आप ध्यान से देखेंगे वीडियो को तो बुलकुल जोल नहीं आएगी तो अब हम क्या करेंगे बाजु की जो चोड़ाई है इसको इसके उपर रखेंगे और ना पेंगे क्योंकि बहुत दिक् इसको शोली नहीं लिएन से देखना पर कुछ सूदम ह कुछ बते एक दाड कि आपड़ा हो रहा है तोब देखिऊ यहां तो चोड़ डेंगे या फिसी कटऌ्ट कर लेंगे अशे हमने के हम ऑदा आदा इंच दब ड़क्टकर जोड़ेंगे आदा रेंच का यह कपड़ा दबाना है कम ज्यादा निकरना है कपड़ा कम ज्यादा हो जाथा फिर भी दिक्कत आती बाजू में जोला जाती है आरुमल को कीचना नहीं है बाजू को भी नी कीचना है अब देखिए यहां पर हमारी बाजू की चुड़ाई बराबर आई यह दोनस अब बराबर आई यह तो अगर हम इसमें बॉडर लगाएंगे जैसे लेस आ रही है आजकल बॉडर बाजू का तो इसको हम कैसे जोड़ेंगे तो देखिए बॉडर छोटा है क्योंकि यह भी दि इतना है छोटा है इसको देखिए डवल करेंगे बॉडर को और इसको बराबर काटेंगे बराबर काटने के बाद अब हम क्या करेंगे ए बाजू को भी डवल करेंगे इस तरीके से बराबर अब यहां पर एक बीच में निशान लगा लेंगे इसको ऐसे बीच में इस तरीक तो अगर हम इसको ऐसे लगाते हैं तो देखें ऐसे करके इस तरीके से रखना है बीच में एकदम बराबर दोना साड़ लेस आनी चाहिए अब यहां पर बॉर्डर की चोड़ाई कम है तो इसको देखे ऐसे रखेंगे थोड़ा सा दबा के यहां से बॉर्डर को दबा दिया है जिससे हमारा बॉर्डर अच्छे से दब जाए अब देखे बॉर्डर लग गया है अब हम मौरी के फिटिंग करेंगे यहां से इसको बराबर लखना है अब देखे हमारी यासे मौरी है 10 इंच तो यहां पर 5 इंच को ऐसे करके यहां से इस तरीके से जोड़ेंगे अब देखे इस तरीके से ये हमारा पूरा बाजू लग गया है अब देखे यहां पर बुल्कुल भी जोल नहीं है ये देखे इस तरीके से लगएइ कि यहां अब देखिए जैसे मैंने आपको खा Гव सू चोटी बाजू दो तरीके से बाजू तो देखिए यहां पर वा ङजय बाजू लगकर तयार है और छोटी बाजू वह अभी बता से हमारा इंश तो एक प्ड़ा तो मैं थहar को दिखां दिया तो इतना चोटा है अब जै अब इसको ऐसे डवल करेंगे ऐसे अभी डवल हो गया अब यहां पर दीकिए बंद वाली सायड है यहां पर दो इंच इसको छोड़ेंगे बाजु काटने का असान और सरल तरीका है और पेपर पर कटिंग करते रहें पेपर पर आप बाजु ज्ञादा से ज्यादा काट है इ पिर्चिलान हमने खीच ली अब इसमें देखिए हम अपने इसाब से गोलाई देंगे इस तरीके से देखिए गोलाई दे लिए यह हो गया अब जो चोडाई का मैं उसके बारे में बताऊंगे कैस इसकी चोडाई बढ़ानी तो देखिए कटिंग का कपड़ा इसको अलग आदा करके लगाना है दोनों बाजू पर बॉडर निकाल लिया इसको आदा करके लगाएंगे अब देखिए कपड़े को ऐसे डबल कर लेंगे इसकी चोडाई का मैं तो देखिए इस तरीके से निकालेंगे इसको डबल करके अब जैसे हमें कपड़े की चोडाई ज्यादा कटिंग नहीं करेंगे इसको सिम्पली ऐसी रखेंगे सबसे पहले हम एक टुकड़ा लेंगे और इस टुकड़े के ऊपर अपनी बाजु रखेंगे बाजु अब रखने के का वी जगई क तो इस तरीके से बाजु निकाली जाती ऐसा करती हैं आशा करती हूं आपको मेरी एे वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जादा से ज़्यादा शेयर करें इससे क्या है मुझको पता चलेगा कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी है अगर आप कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज आप हमें नीचे कमेंट करें अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राब कर लें इससे क्या है कि जो भी हम नई वीडियो डालेंगे तो वो आपको मिल जाएगी धन्यवाद